हेलो एवरीवन, तो सभी लोग कैसे हैं? I hope सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज जो रेसिपी मैं आपको बताने वाला हूँ वो है बर्गर की, कि आप घर पर कैसे फ्लफ़ी एकदम स्पॉन्जी बर्गर कैसे बना सकते हैं। बहुत ही वाइट बर्गर बनेगा, बिल्कुल मार्केट के लेवल का बर्गर बनेगा। ये बिल्कुल मैं एकदम कमर्शियल रेसिपी आपको बताने वाला हूँ जो मार्केट में यूज़ होती है। बस आपको क्या करना है, इस वीडियो में बिल्कुल लास्ट तक बने रहना है, क्योंकि मैं इसमें टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊँगा। लेकिन इससे पहले आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर देना है, ताकि हमारे आने वाली वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुँचे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैं ले रहा हूँ एक किलो मैदा, ये मेजरमेंट है, मैं एक किलो के हिसाब से बता रहा हूँ। तो इसके अंदर हम डालेंगे चालीस ग्राम पिसी हुई चीनी, साथ ही हम इसके अंदर डालेंगे आठ ग्राम ब्रेड इम्प्रूवर, ये डालना ज़रूरी है, मैं बाद में बताऊँगा। और साथ ही इसके अंदर डालेंगे पंद्रह ग्राम नमक। ये बिल्कुल एक्यूरेट मेजरमेंट्स हैं जो कि कमर्शियल ब्रेड्स बनाने में इस्तेमाल किए जाते हैं। तो फिलहाल हम सारे मैदे को, अपना पूरा एक किलो मैदे को छान लेंगे। यहाँ पर आपको एक चीज़ का ख्याल रखना है कि जो मैदा है इसको किसी बड़ी जगह या बड़े सरफेस पर ही छानें, ताकि आपको काम करने में आसानी हो। तो हम इसके अंदर एक छोटा सा घेरा बना लेंगे और अब इसके अंदर हम डालेंगे 40 ग्राम फ्रेश यीस्ट। आप चाहें तो ड्राई भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन उसकी मात्रा आधी कर देना, वो 20 ग्राम डालना। यहाँ पर मैं आटे को मारने के लिए दूध का इस्तेमाल कर रहा हूँ और दूध आपका 400 से 450 एम एल लग जाएगा। अगर आप घर पर वैसे बना रहे हैं, आप दूध इस्तेमाल नहीं करना चाहते तो आप पूरा पानी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फिलहाल हम क्या कर रहे हैं, थोड़ा थोड़ा दूध डालते जाएंगे और ये जो आटे को अपने हाथ की मदद से इसको हम मारना स्टार्ट करेंगे। हमें इसको उस कंसिस्टेंसी तक मारना है जब तक इसके अंदर एक विंडो टेस्ट होता है कि बिल्कुल ट्रांसपेरेंट ना दिखने लगे। यहाँ पर आपको सारी जो मेहनत है वो आटा मारने पर ही करनी है, इसलिए मैं सजेस्ट करूँगा कि आप शुरुआत में वन के जी मैदा से अपने बर्गर्स को ना बनाएं। आप सिंपली आप 300 ग्राम मैदा भी इसको ले सकते हैं, 500 ग्राम मैदा भी ले सकते हैं, ताकि आपको काम करने में आसानी हो। अब आपको देखना है कि जैसे जैसे आप इसको मारते जाएंगे ना, ये बहुत लचीला होता जाएगा, एकदम से स्ट्रेचेबल होता जाएगा आपका जो ये मैदा है, और इसके अंदर ना शाइन आने लगेगी, ये वाइट सा पड़ने लगेगा। बस आपको ऐसे दोनों हाथों की मदद से ऐसे आटे को खींच खींच कर पटक पटक कर इसको आपको मारना है, ऐसे एक हाथ से पकड़कर एक हाथ से खींचते हुए इसको मारना है। साठ परसेंट आपका आटा मरने के बाद आपको उसके अंदर डालना है अस्सी ग्राम रिफाइंड ऑयल। कोई भी फ्लेवर वाला ऑयल मत इस्तेमाल कीजिएगा। अब यहाँ पर सारा ऑयल धीरे धीरे करके आपको इसको मिलाना है और ऐसे ही इसको फोल्ड करते हुए, खींचते हुए आपको स्ट्रेच और फोल्ड के मेथड से आपको ये सारा का सारा आटा मार लेना है। जैसा कि आप इस वीडियो में देख पा रहे हैं वैसे ही आपको स्टेप फॉलो कर लेना है। तो देखिए हमारा यहाँ पे आटा पूरी तरीके से अब मर चुका है। यहाँ तो मैंने आटा ज़्यादा मारा हुआ था क्योंकि मुझे कुछ और चीज़ें भी बनानी है। तो फ़िलहाल मैं अपने बर्गर्स के लिए कम क्वांटिटी में आटा लूँगा। तो यहाँ पर मैं अपना थोड़ा सा आटा निकाल के अपने एक बाउल में ट्रांसफ़र कर रहा हूँ और इसको मैं एक क्लिंग रैप से इसको बिल्कुल एयर टाइट कर दूंगा और इसको रेस्ट के लिए छोड़ दूंगा ताकि ये यहाँ पर पूरी तरीके से फूल जाए। यानी हमको इसको प्रूफिंग के लिए रखना है। ये डिपेंड करता है टाइम टाइम पर कि अगर गर्मी का टाइम है तो जल्दी ये ऊपर से फूल जाएगा, अगर सर्दियों का टाइम है तो इसको दो घंटे तीन घंटे भी लग सकते हैं। तो यहाँ पर देखो जो हमारा मैदा था वो पूरी तरीके से ऊपर तक आ चुका है। अब इसको हम थोड़ा सा मैदा से डस्ट करेंगे ताकि हमारी उंगलियाँ इस पर चिपके ना। अब ऊपर से धीरे से प्रेस करते हुए इसकी सारी गैसेस को रिलीज़ कर देंगे। अब देखिए यहाँ पर हमारा जो मैदा है वो बहुत ही अच्छा प्रूफ हुआ था, बहुत ही अच्छी कंसिस्टेंसी में आया है। इसको छूकर ही पता लग रहा है कि इससे जो अब बर्गर बनेंगे वो बहुत ही अच्छे बनेंगे। तो फिलहाल मैं इसको साइड कर रहा हूँ और यहाँ पर मैं एक विंग मशीन को ले रहा हूँ और उस पर एक प्लेट रखकर जो है ना मैं इस मैदे से कुछ पेड़े काट लूँगा। तो जो स्टैंडर्ड साइज़ है वो नब्बे ग्राम के आसपास का होता है। तो मैंने ऐसे छः पेड़े काट लिए हैं क्योंकि मेरे ट्रे में यहाँ पर छः पेड़े ही सफिशिएंट आ सकते थे। अब यहाँ से स्टार्ट होती है हमारी ट्रिक। देखो मैं कैसे इसको चारों तरफ से घुमा घुमा के बीच में फोल्ड कर रहा हूँ ताकि ये बिल्कुल एयर टाइट हो सके और मैं उसको वहाँ से लॉक कर दूँगा ऊपर से और उसके बाद में मैं इसको एक गोल पेड़े का शेप दूँगा। आपको ही ऐसे ही करना है। अगर इसमें क्रैक रही है, कहीं से खुला हुआ, तो आपके जो बर्गर्स हैं वो बिल्कुल भी अच्छे नहीं बनेंगे। इस बात का आपको पूरी तरीके से ख्याल रखना है। तो फिलहाल मैंने यहाँ पर छः के छः पेड़े तैयार कर लिए। अब मैं इसको गीले कपड़े से ढक कर आधे से एक घंटे के लिए प्रूफ होने के लिए रख दूँगा। ठीक एक घंटे बाद ये पूरी तरीके से फूल चुके थे। अब आप चाहें तो इस पर दूध से इस पर स्प्रे करके ऊपर की इसकी स्किन पर इसको आप बेक होने के लिए रख सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने अपना ओवन पहले से प्री हीट किया हुआ था 200 डिग्री सेल्सियस के टेम्परेचर पर। और इन बर्गर्स को जो बेक होने में टाइम लगेगा लगभग लगभग 15 से 20 मिनट का टाइम लगेगा। और जो रॉड्स है मैंने ये दोनों ऑन किए हुए हैं ऊपर और नीचे का। 20 मिनट के बाद मैंने जब चेक किया था तो ये बर्गर पूरी तरीके से पक चुके थे, इन पर कलर भी अच्छा आ गया था। आपको भी ऐसा ही कलर लेना है जैसे कि इस पर बादामी कलर आ चुका है। इस कलर तक ही आपको इसको बेक करना है। ऊपर से मैंने इसको ऑयल से ब्रशिंग कर लिया है। अब देखो मैं आपको पास से दिखाता हूँ कि बर्गर कितने शानदार बन के तैयार हुए हैं। बिल्कुल जैसे मार्केट में होते हैं ना, बिल्कुल वैसे तैयार है। नीचे से भी अच्छे तरीके से पका हुआ है और ऊपर से भी इस पर कलर बहुत अच्छा आया हुआ है। और स्पॉन्जी तो बहुत ही ज़्यादा बने, बहुत ही फ्लफ़ी बर्गर बनकर तैयार हुए हैं। देखिए यहाँ पर हमारे बर्गर तो बहुत ही अच्छे बनकर तैयार हुए हैं, बहुत ही फ्लफ़ी, बहुत ही स्पॉन्जी हैं और मैंने बहुत ही आसान तरीके से आपको ये रेसिपी बनाना सिखा दिया है। यहाँ पर मैं आपको काट कर भी दिखा देता हूँ कि कितने ही वाइट बर्गर बनकर तैयार हुआ है। देखिए अब आप, आप इसको यहाँ पर अंदर से भी चेक कर सकते हैं कि कितने ही वाइट बर्गर बनकर तैयार हुए हैं, बिल्कुल मार्केट के लेवल पे। तो अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और मेरी वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही अच्छी अच्छी रेसिपी सीखने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। फिलहाल तो इस वीडियो में इतना ही था, तो मिलते हैं हम किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।